अज मैं आपके साथ शेयर करूंगी आमला के बेनिफिट्स दोस्तों यह आमला है जिसे मैंने आमले का मुर्बा बनाया है और यह देखने में काला इसलिए लग रहा है क्योंकि मैंने इसमें कोई भी इसका कलर मैंटेन करने के लिए नैजरल रखा है और कोई भी प्रेजर्व इसलिए इस तरह से एक रहा है तो दोस्तों आये देखते है किया इक बेनिफिट्स हैं इसके तो बहुत सारे कोईमींट्स आप tomato ये में जरूर इस करने मूंगी आपसे ताकि आप बेसे कर सको अपनी दियली लोइख में तो दोस्तों आपले को हम वह अच्छा सोर्स मानघे क्योंकि इसका 100 ग्राम ही हमारे 445 mg विटिमिन-C की मात्रा को भनपूर करता है हमारे बॉडी में तो दोस्तों आमले का जूस पी सकते हैं या फिर आमले का मुरभा ले सकते हैं हम आमले का मुरभा बेश्ट लगता है मुझे क्योंकि आप इसे बना करके रख दो एक बार तो यह 5-6 मुंस या इससे जादा भी चल सकता है और इससे अगर खराम नहों तो आराम से चल जाता है तो दोस्तों आजे जानते हैं इसके क्या के बेनिफेट्स हैं यह सबचे-पहले हमारी Immunity System को बूश्ट करता है क्योंकि इसके अंदर बहुत सारे Natural contents होते है केमिकर्स होते है जो हमारे immunity system को boost करते हैं प्लस ये हमारे अंदर blood में hemoglobin की मात्रा को बढ़ाता है तो दोस्तों ये immune system को boost करता है plus hemoglobin की मात्रा को बढ़ाता है इसलिए ये हमारे लिए infection से infection प्रतिरोधक चमता हमारा बढ़ाता है जैसे seasonal problems होती है हमें cuff cold हो जाता है गले में pain हो जाता है या फीबर बढ़ा इन सब से हमें अच्छे से बचाता है दोस्तों इसका अगला benefit है कि हमारे memory power को बढ़ाता है और हमारा stress level कम करता है जिससे कि हम अपने आपको relief पाते हैं माइंड हमारा concentrate होता है और हम बिल्कुल अच्छा feel करते हैं अंदर से दोस्तों इसका अगला benefit यह है कि हमारे eyesight के लिए बहुत ही फायदे मंद है अगला benefit इसका यह है कि यह हमें aging से बचाता है दोस्तों हम जानते हैं कि aging हमें सबसे ज्यादे कि से पता चलती है हमारे aging हमारे skin से और हमारे hair से हमारे hair वीक होने लगते हैं और इसकिन रिंकल होने लगती है और dead skin sense आ जाते हैं तो यह हमें हमारे skin को youthful लगता है glow देता है अंदर से बीटेमिन-C की मातरा को फर्पोट करके हमारे स्कीन हेल्थ को बढ़ाता है और हेयर को रोट से मजबूत करता है काले लंबे घने बालों के लिए बहुत फायदयमन्द है तो दोस्तों यह हमें एजिंग से बचाता है और हमें लंबे खमय तक यूथफुल रहने में हेल्प कर करता है इसका अगला बेनिफिट यह है दोस्तों कि यह हमारे बोड़ी में बुट कोलेस्टरोल लेवल को बढ़ाता है और बैट कोलेस्टरोल लेवल को घटाता है जिससे कि हमारे कई सारी प्रॉब्लम सौल हो सकती है बैट कोलेस्टरोल से हमारे बॉड़ी में हार्ड डिस स्टोन फॉर्मेशन को रिड्यूस करता है जैसे गॉल ब्लेडर स्टोन्स हो जाते हैं तो यह उसके रिस्क को खतम करता है दोस्तों यह डाइबिटीज के पेसिंस के लिए भी रामबाड इलाज होता है अगर हम नौमल है तो यह हमारा ब्लड सुगर लेबल मेंटेन करके कभी दिए भी उसे राइज नहीं होने देता और मदद करता है कि डाइबिटीज ना हो और जो भी डाइबिटीक पेपल है अगर वह भी इसे कंजूम कर रहे है डेली बेसिस पे तो उनका ब्लड सुगर लेबल यह मेंटेन रखता है प्लस इंसुलीन के सिक्रीशन को रेगुलरा करता है दोस्तों वुमेन और मेंट के लिए इसका स्पेशल बेनिफिट यह है कि यह वुमेन में में मेंस्ट्रूल क्रेम्स प्लस मेंस्ट्रूल पेन को रिड्यूस करता है क्योंकि इसका आयरन कंटेन बहुत अच्छा है इसलिए हीमोगलोबिं की मातरा को बढ़ाता है प् है दोस्तों यह OST करवि और जांडी प्रॉब्लम्स में भी हमें बहुत मद्त करता है इसकरवी जोगी बिटयमिन सी ब्दिंटा से होता है थो हम जानते हैं कि आब में बिटम da में scene सी की भर भब्र ह Michज़ बचाता है और जांडी में भी लिवर की ओ और्गनाइज करके रेगुलराइज करके यह हमें जॉन्डिस की सिम्टम्स को भी रिड्यूस करता है और जॉन्डिस से रिलिफ पाने में मदद करता है तो दोस्तों कैसा लगा आपको आमले के मुरब्वे के फायदे जानकर उमीद है बहुत अच्छा लगा होगा तो आप भी इंजुआए करिए आमले का जूस या आमले का मुरब्वा मैं फिर से आपके साथ सियर करती रहूंगी बहुत सारे फ्रूट्स और वेजिटेबल्स के फायदे ताकि आप भी उसका बेनिफिट ले सके भरपूर मात्रा में तो दोस्तों कैसा लगा वीडियो जैसा भी लगा हो कमेंट लिखना ना भूले and don't forget to like, share and subscribe for more videos आप subscribe जरूर करें बाई